तो आज हम आपको बताएंगे पाच ऐसी गलतिया जो गार्मेंट का स्टोर चलाने वारी लोग करते हैं यह ऐसी पाच गलतिया आप बिलकुल नहीं कर नहीं तो सबसे पहले मैं आपको बदा मत सबसे जरूरी पॉइंट है जो गलती आप करते हैं वह है कि पूर इंवेंटरी म बहुत ज्यादा हो जाएगा इस टाउक को मेरेजमेंट करने का काम बहुत ही जरूरी है इसकी बहुत टेप्स हम देते रहते हैं सौफ़वर को यूज की एक्सल को यूज कीजिए और अपनी रेंटरी को अच्छे तरीके से मेंटेन कीजिए और दूसरी गलती जो रिटेलर करते हैं किस टाइब का प्रॉडक्ट पसंद करेंगे क्या प्राइस रेंज पसंद कर रहे हैं कौन से एज गुरूप को आप बेचना चा रहे हैं तब तक आप यहीं डिसाइड कर पाएंगे कि आपको बेचना क्या है किसको बेचना है और कहां मार्किट करना है जब आपका विजोन मर्चंडाइजिंग वी एम उसको अच्छा नहीं रखते हैं उसको शैटर रखते हैं और बार बार न्यू जो होना चाहिए आपके स्टोर में वेशा न्यूनेज बनी रहनी चाहिए सही जगह पर सही स्टॉक होना ऐसा डिस्प्ले होना जिसे कस्मर अट्रैक्ट हो ख होने चाहिए अंड़र लोग बहुत नीटन तीन होना चाहिए दूर नहीं चड़ी होनी चाहिए यह बहुत चोटी चोटी गल्तिया है इसको इंग्नोर कर जेते हैं वाद वीजोल मर्चंडाइजिंग को अच्छे से रखना बहुत जलूरी है और इसके साथ में चौथी गल करें को बहुत जरूरी है कि आप मार्केटिंग अट ह्रम करें क्योंकि मार्केटिंग हमेशा स्टेजिज में की जाती है और के तब ही आपको उसको प्लान करें करें और उसकी वज़े से आपकी sales up and down जाती रहती है तो आपको marketing को regular रखना रोखना नहीं है कोई भी season up and down social media सारे mediums को use कीजिए और अपनी marketing को regular कीजिए जो भी आपका budget है ज़रूरी नहीं है कि आपको सीधा paper में डलवाना है जो भी आपका budget है उसको mind में रखते हुए आप marketing कीज गलती नमबर पाच जो सभी डिटेलर करते हैं वो है कि टाइम के साथ चेंज ना होना मतलब अड़ाप्ट ना होना fashion trends जैसे जैसे fashion trends होते हैं हमें भी उसका अड़ाप्ट होना बहुत जरूरी है अगर हम अपने हिसाब से सोच के purchasing करेंगे और जो market में चल रहा है वो नहीं तो सेल लूज होने के पूरे पूरे chances हैं और एक्जापल में आपको देता हूँ आज की दिपे court sets बहुत ही नहीं इस साल में अगर आपने store पे रखेंगे तो बहुत अच्छे results आने के chances हैं और साथ ही साथ में रीटेलर्स ऐसा भी करते हैं मैं बहुत सारे retailers से मिलती रहती ह करते हैं वह हमेशा एक ही बात बोगते हैं कि यह हमारे अर्या में ने चलता यह मैं कभी नहीं बेचता इस बात को समझे कि आप जब तक रिस्क नहीं लेंगे एक brand आपको कोई भी product offer कर रहा है तो वह industry को देखते वही कर रहा है कि यह मेरी target audience है इसको यह पसंद आएगा आपको भी अपने store में वो newness वो freshness लानी पड़ेगी तभी तो आपके customer को कुछ fresh दिखेगा तो आपको change क करने में tension नहीं लेनी चाहिए बहुत ही कम quantity से रिस्क लीजिए बट लीजिए जिससे कि आपके customer को कुछ freshness दिखा सके तब ही आपको पता चलेगा कि आपके customer की needs किस तरीके से आ रही है और आप किस तरीके से जो एक opportunity loss होता है वो नहीं कर रहे हैं कि customer खरीज सकता था पर आ देखे जहां पाएं तुम्हारे चैनल को subscribe कर लिजिए इस तरह की informative वीडियो उसके लिए और इस वीडियो पर like share and comment जरूर किजिए तैंक यू